आज हम बाग करेंगे भाशा एवम उसकी विधाओं की, मैं डॉक्टर सुशी लाशील भाषा के बारे में बात करते हैं तो हम जानते हैं कि भाषा वे साधन है जिसके माध्यम से हम सोचते हैं तथा अपने भावों और विचारों का परस पर आदान प्रदान करते हैं भाषा का अध्यन, हम भाषा का अध्यन दो रूपों में करते हैं, एक विशय के रूप में और दूसरा साहित्य के रूप में, जब हम विशय के रूप में करते हैं तो उसमें भाषा का आर्थु, उत्पत्ति, प्रकर्दी, क्षेत्र, भाषा के कार्य, प्रकार, महत, सरूप लिपी व्याकरण भाषा विज्यानी त्यादी आता है और अगर हम साहित्य के रूप में करते हैं तो साहित्य हमें दो रूपों में दिखाई देता है श्रब्य साहित्य और दृष्य साहित्य श्रब्य साहित्य में गद्य पद्य अबम चंपू का व्यात्य हैं और दृष्य म में नाटक आता है भाशाओं की विधाएं और ये विधाएं शिक्षन की द्रश्टी से हैं गद्य, पद्य, नाटक, व्याकरण और रचना अब हम बात करें कि गद्य क्या है तो संस्कृत की गद्य धातु से उत्पन ये शब्द है जिसका अर्थ है इस पस्ट कहना आचार व गद्य का प्रारंभ आधुनिक काल से माना जाता है गद्य की उपविधाओं की बात करें क्योंकि शिक्षन संपून गद्य का ये प्रकार से नहीं हो सकता उसके लिए आपको अलग-लग विधियों की आवश्यक्ता पड़ेगी तो बहुत जरूरी है कि हमें उनकी विधाओं पता चलें तो गद्य की विधाओं में निबंध है इसी तरह के एक ही जो शिरणी के हैं आलोचना समीक्षा आलेक हासे वियंग उपन्यास आता है कहानी लगु कथा लोक कथा बाल कथा गल्प ये सब एक ही तरह की चीज़े हैं इसके बाद हम बात करते हैं गद् अलग तरह की जिसमें जीवनी आत्मकथा डाइरी संस्मरन और साक्षतकार आता है अब हम बात करेंगे पद्य क्या है पद्य या कविता गूंगे का गूड है कविता अरदय के भावों को भावों की रसातमक अभिव्यक्ति है संगीत में विचार है कल्पना युक्ति छंद दो पद्य रचना है जो आनंद प्रदादा भी है और पत प्रदर्शक भी वैदिक साहित में परमात्मा स्वेम रसरूप माना गया है तैत्री उपनिशद में कहा गया है रसो वैसा और जब हम पद्य की उपविधाओं की बात करते हैं गद्य की तरह पद्य को भी एक ही वि कावी होता है और मुक्ता कावी होता है प्रवंद कावी के भी कई खंड हैं कई भाग हैं महा कावी और खंड कावी महा कावी जैसे रामचरित मानस पदमावद कामाईन इत्यादी इसमें किसी भी नायक का जन्म से लेकर उसकी मृत्ति परियंत तक का वर्णन रहता है और मिल कर सकते हैं आधुनिक कावे की बात करें तो इसमें मुक्त छंद बहुत सारी कविताएं हैं हाईकू जो जापानी विधा है पिरामिड एक नई विधा का नाम है ताका या वाका ये एक नई विधा है सैदो का एक नई विधा है और आप देख रहे होंगे इसमें मात्रा इ इत्यादी सामने दिखाई दे रहा है एक और विधा है चोका तो यह नई विधा है आदुनिक पद्दे की इसके बाद हम बात करेंगे नाटक क्या है नट धातु से उत्पन शब्द नाटक इसका अर्थ है अभिने या अनुकरण तथा नृत्त करना भी नाटक द्रिश्य का इस विधा में अभिने करता मूल पात्रों वो पौरानिक हो सकते हैं एत्यासिक समसामियक कोई भी उनका अपनी उपर आरोप करके उसी प्रकार के आचरण का प्रदर्शन करते हैं हम नाटक की उपविधाओं की बात करें तो एकांकी रेडियो रूपर प्रहसन नुकर तंकी